नमस्कार दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ रेलवे की पट्रियां, सिलीपर्स ये सब कहां पर बनती हैं तो इसे बनाने वाली दो बड़ी कमपनिया हैं जिसमें सबसे पहली कमपनी है भिलाई इस्टील प्लांट जो कि 36 गड़ में दुर्ग जिले के भिलाई सहर में इस्थित है इसे सुरू किया गया था 1955 में मगर रेलवे तो 1853 से चल रही है भारत में तो इससे पहले ये पट्रियां अंग्रेजों के द्वारा लाई जाती थी भारत में बीदेश से प्रोड्यूस करके उसके बाद जब भारत आजात हुआ तो उसके 8 साल बाद इस फैक्टरी को खोला गया तब से ये फैक्टरी रेलवे को अपनी सेवाएं दे रही है ट्रैक्स बनाकर बिजली बनाकर यहां तक की पैसेंजर और गुड्स लोकोमोटिव्स भी बनाकर और जादा तर पट्रियां इसी प्लांट से बनकर मिली है और अब दूसरी कमपनी है जिंदल स्टील प्लांट यह पहले सिर्फ बिजली बनाकर देती थी मगर इधर कुछ सालों से रेलवे के पट्री बिछाने के काम में तेजी आई जैसे डेडिकेटिड फ्रिट कॉर्ड कॉरिडर बनाने के लिए या नए लाइन्स बनाने के लिए तब पट्रियों की मांग बढ़ गई और फिर इस कमपनी को भी ओर्डर मिल गया तो अब बात आती है स्लीपर्स बनाने की तो हर जोन के अंदर कुछ फैक्टरियां जो स्लीपर्स बनाने का काम करती है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप वहाँ से सारी फैक्टरियां देख सकते हैं तो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब कर लें